Uttar Pradesh में योगी आदित्यनाथ की कैबिनेट ने इकतालीस प्रस्तावों को मंजूरी दे दी है। ट्रांसफर पॉलिसी को भी कैबिनेट की मंजूरी मिली है और अब किए जा सकेंगे तबादले। बयालीस प्रस्ताव जो थे कैबिनेट के सामने उनको मंजूरी दी है। आइए इस पर ज़्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी रणवीर सिंह।
Uttar Pradesh में योगी आदित्यनाथ कैबिनेट ने आज कुल इकतालीस प्रस्तावों को मंजूरी दी। आज हुई कैबिनेट की बैठक में कुल बयालीस प्रस्ताव पेश किए गए थे, जिनमें इकतालीस को कैबिनेट ने हरी झंडी दे दी। सबसे बड़ा प्रस्ताव था उत्तर प्रदेश में राज्य कर्मचारियों की ट्रांसफर नीति को लेके। ऐसे कर्मचारी जिन्होंने एक ज़िले में तीन साल और एक मंडल में सात साल पूरे कर लिए हों, उनका स्थानांतरण किया जाएगा और साथ ही कुछ ऐसे राज्य कर्मचारी जो एक ज़िले से दूसरे ज़िले में ट्रांसफ़र चाहते हैं, उनके आवेदन पर भी अब उनके विभाग विचार कर सकेंगे। इसके अलावा राज्य सरकार ने जेवर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को जिस ज़मीन पर बनाया जा रहा है, उस ज़मीन पे किसानों के मुआवजे की नीति को भी सहमति दे दी। साथ ही लखीमपुर ज़िले में एक हवाई अड्डा भी प्रस्तावित है, जिसको आज कैबिनेट ने मंजूरी दे दी। साथ ही उत्तर प्रदेश में बिजली संकट को देखते हुए सोनभद्र ज़िले के ओबरा में जो दो पावर प्लांट्स बन रहे हैं, उन पावर प्लांट्स की लागत में जो बढ़ोतरी हुई है, उसको भी कैबिनेट ने अपनी सहमति दे दी। पहले दो पावर प्लांट्स की कुल कीमत 11,705 करोड़ रुपए थी, जिसको बढ़ाकर अब 13,500 करोड़ कर दिया गया है। इसके अलावा कानपुर आईआईटी में एक मेडिकल रिसर्च सेंटर बनेगा और साथ ही 500 बेड का सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल बनाया जाएगा। इसको भी यूपी कैबिनेट ने अपनी मंजूरी दे दी है। ऐसे में कुल 42 में से 41 कैबिनेट में प्रस्ताव पास किए गए हैं और माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में कुछ और बड़ी ऐसी प्रस्ताव हैं, कुछ योजनाएं हैं जिसको योगी आदित्यनाथ कैबिनेट मंजूरी दे सकती है। लखनऊ से कैमरा पर्सन राजेश गुप्ता के साथ रणवीर, NDTV India के लिए।